नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के गढ़वा में दुर्गा मूर्ति को विसर्जन से रोका, पथराव में कई जख्मी। झारखंड में गढ़वा के एक गांव में दुर्गा प्रतिमा विसर्जन को रोके जाने पर भारी बवाल हुआ है। पथराव में कई लोग जख्मी हो गए हैं। बता दें, प्रतिमा विसर्जन के लिए जा रहे लोगों को एक गांव में कथित तौर पर मुस्लिम समुदाय के लोगों ने रोक दिया है। उनका कहना था कि हर साल इस रास्ते से विसर्जन नहीं होता है। देर रात तक मूर्ति का विसर्जन नहीं हो पाया था। भारी सुरक्षा के बावजूद दोनों समुदाय के बीच टकराव जारी था। यह मामला सदर प्रखंड के लखिया गांव का है। विवाद के बाद हुए पथराव में कई लोग जख्मी भी हो गए हैं। फिलहाल पुलिस और प्रशासन की टीम गांव में मौजूद है और मामले को सुलझाने में लगी हुई है। हालांकि अभी भी स्थिति तनावपूर्ण है। सुरक्षा के मद्देनजर गांव में भारी संख्या में पुलिस बल भी तैनात है। इधर झारखंड भाजपा के अध्यक्ष और प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने इस विवाद को लेकर शनिवार रात को एक सोशल मीडिया पर पोस्ट की है। इसमें उन्होंने गढ़वा के एक गांव में मुस्लिम समुदाय द्वारा मां दुर्गा की प्रतिमा का विसर्जन रोके जाने का आरोप लगाया। अपनी एक्स पोस्ट में मरांडी ने लिखा, गढ़वा में एक गांव में मुस्लिम समुदाय के लोगों ने मां दुर्गा की प्रतिमा का विसर्जन पिछले छह से सात घंटे से रोक रखा है। पुलिस विसर्जन रोककर धार्मिक उन्माद फैलाने वाले लोगों पर कार्रवाई करने की बजाय सिर्फ चिरौरी कर रही है। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने मोराबादी में रावण का पुतला दहन किया। झारखंड की राजधानी रांची में विजयादशमी का त्यौहार धूमधाम से मनाया गया। इस अवसर पर ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में बुराई के प्रतीक रावण का पुतला दहन किया गया। इस साल पंजाबी हिंदू बिरादरी रांची की ओर से रावण दहन के लिए 70 फीट ऊंचा रावण का पुतला बनाया गया था, जिसका दहन मुख्यमंत्री Hemant Soren ने किया है। बता दें, शनिवार को मोराबादी में आयोजित रावण दहन कार्यक्रम से पहले राम दरबार सजा। मुख्य अतिथि झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने भगवान श्री राम, माता जानकी, सीता, लक्ष्मण और हनुमान को तिलक लगाने के बाद उनकी आरती उतारी। मुख्यमंत्री के बाद केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ, रांची के विधायक सीपी सिंह भी राम दरबार की आरती उतारी है। इसके बाद मुख्यमंत्री को पगड़ी पहनाकर, चुनरी ओढ़ाकर, मेमोंटो यानी स्मृति चिन्ह देकर उनका स्वागत किया गया। संजय सेठ, सीपी सिंह का भी पंजाबी हिंदू बिरादरी की ओर से स्वागत किया गया। स्वागत समारोह के बाद रामलीला का संक्षिप्त मंचन किया गया, जिसमें रावण वध की झांकी दिखाई गई। jssc CGL परीक्षा में गड़बड़ी को लेकर 14 को रांची में महाधरना। jssc CGL परीक्षा गड़बड़ी मामले की जांच रिपोर्ट भले ही तैयार कर ली गई हो, लेकिन अभी भी अभ्यर्थियों का सत्याग्रह खत्म नहीं हुआ है। बीते कई दिनों से परीक्षा रद्द करने को लेकर मोराबादी के बापू वाटिका के समक्ष अभ्यर्थियों के एक गुट का प्रदर्शन अब भी जारी है।
उनका कहना है कि जब तक एग्जाम रद्द कर नए सिरे से परीक्षा फिर से आयोजित करने की घोषणा नहीं हो जाती है, तब तक उनका प्रदर्शन जारी रहेगा। बता दें, छात्रों ने बड़ा आंदोलन करने का ऐलान कर दिया है। 14 अक्टूबर को राज्य भर के सभी अभ्यर्थी रांची आएंगे और बापू वाटिका के समक्ष महाधरना देंगे। गुरुवार को हुए प्रेस वार्ता में छात्र नेता इमाम सफी ने बातें कही है। Jharkhand के किसानों के सिंचाई के लिए 770 करोड़ रुपए मंजूर। Jharkhand के किसानों के बड़ी खुशखबरी सामने आई है। प्रदेश में सिंचाई की दो परियोजनाओं के निर्माण के लिए 770 करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता की मंजूरी दी गई है। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड ने शनिवार को यह जानकारी दी है। ग्रामीण अवसंरचना विकास निधि के तहत वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए इन परियोजनाओं को मंजूरी दी गई। इस परियोजना से पलामू जिले के लाखों किसानों को फायदा मिलेगा। बता दें, Jharkhand में नाबार्ड के क्षेत्रीय कार्यालय के मुख्य महाप्रबंधक एस के जहांगीरदार ने बताया है कि नाबार्ड ने वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए ग्रामीण अवसंरचना विकास निधि के तहत पलामू और गिरिडीह जिले में सिंचाई की दो परियोजनाओं के निर्माण के लिए सात सौ उनहत्तर पॉइंट पाँच आठ करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता मंजूरी दी है। उन्होंने बताया कि इस परियोजना के एक बार पूरा हो जाने के बाद पलामू के आठ प्रखंडों में पाइपलाइन के माध्यम से अतिरिक्त ग्यारह हजार हेक्टेयर भूमि की सिंचाई हो सकेगी। लातेहार में अहंकार रूपी रावण का दहन, असत्य में सत्य की जीत अहंकार रूपी रावण दहन कार्यक्रम का आयोजन हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। कार्यक्रम का आयोजन लातेहार जिले के चंदवा के रामपुर नवयुवक संघ द्वारा रावण दहन कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस दौरान बड़ी संख्या में बच्चे, बूढ़े, महिला व पुरुष शामिल रहे। अहंकार रूपी रावण का वध प्रतीकात्मक प्रभु श्री राम द्वारा अग्निबाण चलाकर किया गया। इसके साथ ही बुराई पर अच्छाई की जीत का जश्न आरंभ हो गया। साथ ही मां दुर्गा की प्रतिमा का विसर्जन कार्य भी प्रारंभ हो गया है। केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री रामगढ़ में की शस्त्र पूजा। केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ रामगढ़ पहुंचे। रामगढ़ स्थित मिलिट्री कैंप में उन्होंने रामगढ़ पंजाब रेजिमेंट पहुंचकर मां भवानी की विधिवत पूजा अर्चना की है। संजय सेठ ने पूजा अर्चना करने के बाद दशहरा के मौके पर शस्त्र पूजा भी किया है। बता दें कि शस्त्र पूजा सदियों से चलते आ रहा है। शस्त्र पूजा करने के बाद केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ ने भारतीय सेना अग्निवीर जवानों से मुलाकात की। अग्निवीर जवानों का हौसला अफजाई करते हुए उन्होंने अपने हाथों से सभी जवानों को नाश्ता प्लेट उठाकर नाश्ता भी कराया। दशहरा के मौके पर संजय सेठ ने सभी वीर जवानों को मां भवानी एवं माता के कदमों में सदैव रहने की बात कही। संजय सेठ ने कहा है कि आज हमारा सौभाग्य है कि देश के जवानों के साथ कुछ पल बिताने का मौका मिला है। विजयादशमी पर रांची में सिंदूर खेला। राजधानी रांची समेत देश भर में दशहरा पर्व पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। दुर्गा पूजा के समय एक विशेष दृश्य देखने को मिला, जिसमें नवरात्र के अंतिम दिन सिंदूर खेला की परंपरा का पालन किया जाता है।
बता दें, यह उत्सव माता दुर्गा की विदाई के दिन मनाया जाता है। राजधानी रांची में भी सिंदूर खेला कार्यक्रम का आयोजन किया गया। रांची के दुर्गाबाड़ी मंदिर में बड़ी संख्या में महिलाओं ने एक दूसरे को सिंदूर लगाकर खुशी का इजहार किया। सभी महिलाएं एक दूसरे को शुभकामनाएं भी दी है। बता दें कि सिंदूर खेला में सिंदूर को सौभाग्य और समृद्धि का प्रतीक माना जाता है, इसलिए महिलाएं सिंदूर लगाकर और बांटकर माता रानी से अपने परिवार के लिए आशीर्वाद प्राप्त करने की कामना करती है। बीजेपी ने बताया इन महिलाओं को नहीं मिलेगा Gogo didi Yojana का लाभ। Jharkhand में भाजपा की Gogo didi Yojana के तहत कुछ पात्रताएं भी तय की गई है। योजना में उन महिलाओं और बेटियों को लाभ नहीं मिलेगा जिनके परिवार की सालाना इनकम तीन लाख रुपए से ज़्यादा होगी, वह योजना के लिए आवेदन नहीं कर सकती हैं। इसके साथ ही इस योजना में वह महिलाएं भी आवेदन नहीं कर पाएंगी जो Jharkhand की मूल निवासी नहीं हैं। योजना का लाभ सिर्फ Jharkhand राज्य के मूल निवासियों को ही मिलेगा। इसके अलावा जिन महिला और बेटियों के परिवार में कोई सदस्य सरकारी नौकरी करता है या फिर इनकम टैक्स देता है तो वह भी इस योजना में लाभ नहीं ले पाएंगी। बता दें, भाजपा ने योजना के बारे में कहा है कि राज्य में सरकार बनने के बाद यह राशि प्रदेश की महिलाओं के बैंक खाते में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर डीबीटी के जरिए सीधे ट्रांसफर किया जाएगा। योजना में हर महीने इक्कीस सौ रुपये दिए जाएंगे, वहीं साल भर में पच्चीस हज़ार दो सौ रुपये दिए जाएंगे। राहुल गांधी इसी महीने Jharkhand दौरे पर। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष केशव महतो कमलेश शनिवार को नई दिल्ली से वापस लौट गए हैं। नई दिल्ली में उन्होंने पार्टी के शीर्ष नेताओं से बातचीत की और पत्रकारों के सवाल पर कहा है कि इसी महीने राहुल गांधी Jharkhand दौरे पर आ सकते हैं। बता दें, अभिलाष साहू, लाल किशोर नाथ शाहदेव, सतीश पाल मुंजनी, विजय सिन्हा उनका स्वागत किया गया। वहीं दिल्ली से आला कमान से मुलाकात कर रांची लौटे Jharkhand कांग्रेस के अध्यक्ष ने एयरपोर्ट पर ही सीट शेयरिंग के सवाल पर कहा है कि जल्द ही गठबंधन दलों के नेताओं की बैठक होगी, तभी तय होगा कि किसको कितना सीट मिलेगा। हरियाणा चुनाव परिणाम का Jharkhand में कितना असर होगा के सवाल पर केशव ने दो टूक जवाब देते हुए कहा है कि Jharkhand में उसका कोई असर नहीं पड़ेगा। Jharkhand में डायन बिसाही के आरोप में एक ही परिवार के तीन लोगों की हत्या। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम में टेबो थाना से 30 किलोमीटर दूर अति नक्सल प्रभावित क्षेत्र चंपाबा पंचायत स्थित सियांकेल में एक ही परिवार के तीन लोगों की डायन बिसाही के आरोप में अज्ञात व्यक्तियों ने धारदार हथियार और लाठी डंडे से पीट कर हत्या कर दी। जानकारी के मुताबिक सियांकेल गांव निवासी दुगुल पूर्ति, पत्नी सुकू होरो एवं पुत्री दसकीर पूर्ति अपने घर में गुरुवार की रात्रि सो गए थे। इसी दौरान रात्रि में अज्ञात लोगों द्वारा लाठी एवं धारदार हथियार से मारकर हत्या कर दी गई है।
साहेबगंज में एसबीआई बैंक के मुख्य शाखा में लगी भीषण आग। Jharkhand के साहेबगंज में नगर थाना क्षेत्र के चौक बाजार में स्थित एसबीआई की मुख्य शाखा में शनिवार शाम लगभग पौने छः बजे आग लग गई। लोगों ने बैंक के आग की लपेटों को निकलते देख फायर ब्रिगेड को सूचना दी है। इसके बाद फायर ब्रिगेड के कर्मियों ने पहुंचकर आग पर काबू पाया। इस घटना से बैंक को लाखों रुपए का नुकसान होने की आशंका है। आग कैसे लगी है यह अब तक स्पष्ट नहीं हो पाया। बता दें, चौक बाजार के चार मंजिला भवन में बैंक है, सबसे नीचे दुकान है, उसके ऊपर दो मंजिला पर बैंक का काम होता है। वहीं तीसरी मंजिला पर आग लगी है, उसमें एलडीएम का ऑफिस है। उसी मंजिला पर लोन का काम होता है तथा कागजी काम भी होता है। धनबाद के सिंदरी के सहपुरा में जला पैंसठ फीट का रावण। विजयदशमी के दिन सिंदरी के सहपुरा शिव मंदिर में पैंसठ फीट के रावण के पुतले का दहन किया गया। रावण दहन के पूर्व सिंदरी में अलग अलग क्षेत्रों में अखाड़ा निकाला, जो शिव मंदिर प्रांगण में एकत्र हुआ। यहीं पर रावण का पुतला दहन किया गया। इस आयोजन में भारतीय जनता पार्टी की नेता रागिनी सिंह भी शामिल हुई। उन्होंने कार्यक्रम का फीता काटकर उद्घाटन किया। कमेटी के अध्यक्ष दिनेश सिंह ने बताया है कि आयोजन पर पाँच से छः लाख रुपए का खर्च आता है। आतिशबाजी मुख्य आकर्षण का केंद्र होता है। उन्होंने बताया है कि शिव मंदिर में रावण दहन का कार्यक्रम पैंसठ वर्षों से हो रहा है। अविभाजित बिहार में रावण दहन की शुरुआत हुई थी, जो अब भी Jharkhand में जारी है। पूर्वी सिंहभूम के गुंडा झोर में महिलाएं बोली, नहीं मिला मैया सामान। पूर्वी सिंहभूम जिले के घाटशिला प्रखंड स्थित नक्सल प्रभावित बाघुड़िया पंचायत के गुंडा झोर गांव में विजयादशमी के दिन Jharkhand के जल संसाधन तथा उच्च तकनीकी शिक्षा मंत्री रामदास सोरेन ने पुल की सौगात दी है। गुंडा झोर के पास पहाड़ से निकले निसी झरना पर वर्षों से पुल निर्माण की मांग ग्रामीण कर रहे थे। आखिरकार विजयादशमी के दिन Hemant Soren सरकार के मंत्री रामदास सोरेन ने उस पुल का शिलान्यास किया। मुख्यमंत्री ग्राम सेतु योजना के तहत एक पॉइंट छः दो करोड़ रुपए की लागत से इस पुल का निर्माण होगा। मौके पर मंत्री रामदास सोरेन ने गुंडाझोर के महिलाओं की समस्या भी सुनी। यहाँ कई महिलाओं ने उन्होंने बताया है कि उनका राशन कार्ड नहीं बना है। राशन कार्ड नहीं होने की वजह से वे सभी मुख्यमंत्री Maiya Samman Yojana की राशि से वंचित हैं। एक विधवा महिला ने गुहार लगाई है कि पति की मौत के बाद उन्हें विधवा पेंशन तक नहीं मिली। मंत्री ने वहीं से फोन कर वीडियो से जानकारी ली और कहा है कि जल्द ही उनकी समस्या का निदान हो जाएगा। सरायकेला में महिलाओं ने सिंदूर खेला के साथ मां को दी विदाई। विजयादशमी के मौके पर सरायकेला खरसावां में महिलाओं ने सिंदूर खेलकर नम आंखों से मां दुर्गा को विदाई दी है। इस मौके पर सुहागिन महिलाओं ने एक दूसरे को सिंदूर लगाकर अखंड सौभाग्यवती की कामना मां दुर्गा से की है। इसके बाद कलश का विसर्जन किया गया। बता दें, शनिवार को विजयादशमी के मौके पर सरायकेला खरसावां के विभिन्न पूजा पंडालों में सुहागिन महिलाओं ने सिंदूर खेला किया। खरसावां के राज खरसावां के ठाकुरबाड़ी पूजा पंडाल, रेलवे कॉलोनी व नया बाजार स्थित आनंद ज्ञान मंदिर पूजा पंडाल समेत सरायकेला के पूजा पंडालों के सामने विजयादशमी पर सिंदूर खेला का आयोजन किया गया। महिलाओं ने पहले मां दुर्गा को सिंदूर अर्पित किया। इसके पश्चात सुहागिन महिलाओं ने एक दूसरे को सिंदूर लगाया। इस दौरान बड़ी संख्या में महिलाएं मौजूद रही। बता दें, खरसावां के तलसाही, बेहरासाही समेत कई पंडालों में रविवार को विजयादशमी मनाया जाएगा। गुमला में आसमानी बिजली से दो बच्चों की मौत। गुमला जिले के पालकोट प्रखंड में आसमानी बिजली का कहर देखने को मिला है। पालकोट प्रखंड के बिलिंग बीरा पंचायत स्थित पिंडा चट्टान गांव में शुक्रवार की शाम चार बजे आसमानी बिजली गिरी है, जिसकी चपेट में चार बच्चे आ गए। चपेट में आने वालों की पहचान सोमराज राम, राहुल राम, सुनील राम, बिंदेश्वर राम के रूप में हुई। इनमें से दो बच्चे सोमराज राम और राहुल राम की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि दो का इलाज सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पालकोट में चल रहा है। जानकारी के मुताबिक सभी बच्चे बकरी चराने के लिए गांव से सटे एक जंगल में गए थे। जब बारिश होने लगी तभी वे लोग एक गुफा में छुप गए। Jharkhand के जंगलों में ट्रक चलाता मिला कॉन्ट्रैक्ट किलर। दिल्ली के तिलक नगर इलाके में तेरह साल पहले हुई हत्या की एक वारदात का फरार आरोपी आखिरकार पुलिस की गिरफ्त में आ ही गया है। पुलिस ने उसे Jharkhand के जंगलों से गिरफ्तार किया है। इस मर्डर को छह आरोपियों ने अंजाम दिया था। इनमें से पांच आरोपी तो, तो पहले ही पकड़े जा चुके थे, लेकिन एक आरोपी अब तक फरार था, जिसके बाद पुलिस ने उन पर पचास हजार रुपये का इनाम भी घोषणा कर रखा था। मामले में जानकारी देते हुए शनिवार को पुलिस उपायुक्त एस के सेन ने बताया है कि तेरह साल पहले संपत्ति विवाद को लेकर जितेंद्र लांबा की हत्या हुई थी। यह एक सुपारी हत्या थी, जिसके लिए जितेंद्र के सगे भाई राजेश सिंह लांबा ने हत्यारों को दस लाख रुपए दिए थे। अधिवक्ता से जुड़े लोगों के ठिकानों पर ईडी की छापेमारी। जमीन घोटाले में मनी लॉन्ड्रिंग की जांच कर रही प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने एक बार फिर बड़ी कार्रवाई की है। इस बार ईडी ने एक अधिवक्ता सुजीत कुमार से जुड़े लोगों के ठिकानों पर छापेमारी की है। सुजीत कुमार पर आरोप है कि उन्होंने ईडी को प्रभावित करने के लिए करोड़ों रुपए की ठगी ली थी। शनिवार को ईडी की टीम ने चुटिया थाना क्षेत्र के सुजाता चौक के पास प्रदीप गुप्ता के घर पर भी छापेमारी मारा है। प्रदीप गुप्ता पूर्व में एक न्यायाधीश की गाड़ी चला चुका है। ईडी ने उसके छोटे बेटे को हिरासत में ले लिया है। बताया जाता है कि ईडी की छापेमारी से पहले शुक्रवार की रात प्रदीप गुप्ता और उसका बड़ा बेटा प्रीतम गुप्ता घर छोड़कर फरार हो गए थे। दुमका में मिट्टी के ढेर में दबने से दो बच्चों की मौत। Jharkhand में दुमका जिले के जोगिया मोड़ पर शनिवार को खेलते समय मिट्टी के ढेर के नीचे दब जाने से दो बच्चों की मौत हो गई है। पुलिस ने इस बारे में जानकारी देते हुए बताया कि मृतकों की पहचान मोहम्मद आरिफ दस वर्षीय और मोहम्मद सोइफ बारह वर्षीय के रूप में हुई है।
जरमुंडी थाना के प्रभारी श्यामानंद मंडल ने बताया है कि यह दुर्घटना दुमका देवघर मार्ग पर एक ओवरब्रिज के निर्माण स्थल के पास हुई, जहां दोनों बच्चे खेल रहे थे। दोनों मृतक रिश्ते में भाई थे। मंडल ने बताया है कि खेलते समय वे मिट्टी के टीले पर चढ़ रहे थे, तभी अचानक मिट्टी ढह गई और उसके नीचे दब जाने से यह हादसा हो गया है। Jharkhand मौसम। बंगाल की खाड़ी में एक निम्न दबाव का क्षेत्र बन रहा है। आने वाले दिनों में इसका असर देखने को मिलेगा। भारत मौसम विज्ञान विभाग के रांची स्थित मौसम केंद्र ने कहा है कि हजारीबाग से दक्षिणी पश्चिमी मानसून लौट रहा है। साउथ वेस्ट मानसून इस समय दरभंगा, हजारीबाग, पेंड्रा रोड, नरसिंहपुर से गुजर रहा है। दक्षिणी पश्चिमी मानसून की वापसी के लिए अनुकूल माहौल है। गुजरात, मध्य प्रदेश, Jharkhand, बिहार, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और सिक्किम में अगले दो दिनों में मानसून की वापसी हो जाएगी। वहीं मौसम वैज्ञानिक ने बताया है कि Jharkhand में अगले दो दिन यानी तेरह और चौदह अक्टूबर को आसमान साफ रहेगा, मौसम शुष्क रहने की संभावना है। इसके बाद पंद्रह अक्टूबर को दक्षिणी Jharkhand एवं उससे सटे मध्य भागों में कहीं कहीं वर्षा होने की संभावना है। Jharkhand राज्य स्तरीय खेलकूद प्रतियोगिता का आयोजन। Jharkhand शिक्षा विभाग द्वारा खेलो Jharkhand राज्य स्तरीय खेल प्रतियोगिता का आयोजन रांची के खेलगांव में किया गया, जिसमें पूर्वी सिंहभूम जिले के खिलाड़ियों ने शानदार प्रदर्शन करते हुए कुल आठ पदक जीते हैं। जिले के पदक विजेताओं में दिव्या सोया शामिल हैं। बता दें, पूर्वी सिंहभूम वुशु एसोसिएशन के अध्यक्ष ने टीम के कोच गोकुलानंद मिश्रा और मैनेजर विवेकानंद प्रमाणिक को सम्मानित किया है। धन्यवाद।